Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं kpi Green Energy के बारे में। इस पर मैंने ऑलरेडी एक से दो वीक पहले वीडियो बनाकर दिया हुआ है, जब स्टॉक ऑलमोस्ट इसी रेंज के आसपास ट्रेड करा था। तो मेंबर ने मैसेज किया था, रिक्वेस्ट किया था एनालिसिस के लिए। और अगर आपको भी ऐसे किसी भी स्टॉक पर एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं। अभी भी हमारे मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है तो सिंपली मैंने आपको इस पर वीडियो ऑलरेडी दिया हुआ है। I think वो सर्च में नहीं आ रहा है। बहुत सिंपल है, मैंने आपको वहां पर भी क्लियरली कहा था अगर आपको बाय करना है तो ट्राई करिए कि इस रेंज के ऊपर अगर कोई प्राइस एक्शन बना देता है तब आप बाइंग प्लान कर सकते हैं। मैं पर्सनल अपनी व्यू की बात करता हूं तो मैंने वहां पर बहुत क्लियरली आपको कहा था कि स्टॉक नेगेटिव दिख रहा है और वो नेगेटिव साइड पर जाने वाला है। लेकिन अगर आपको फिर भी है कि नहीं बाय करना है या ये ऊपर जाएगा तो क्या प्लान कर सकते हैं, तो अगर बाइंग के लिए जाता है तब आप डेफिनेटली नाइन ट्वेंटी के जो ऊपर है इसके ऊपर प्राइस एक्शन के साथ आप बाय कर सकते हो। बाकी करंट लेवल पर बाइंग नहीं बनता है। सेकंड, मैं अगर अपने ओपिनियन की बात करता हूँ या अपने ऑब्जर्वेशन की बात करता हूँ तो ये रेंज मैंने आपको ऑलरेडी लगा कर दिखाया था कि पहला रेंज ये वाला है जो कि यहाँ पर ब्रेकआउट ब्रेकडाउन ऑलरेडी हो चुका है। सेकंड, इसका फ्लैट रेंज भी है जो भी ऑलमोस्ट यहाँ पर ब्रेकडाउन होने वाला है। सेम चीज़ अगर आप इसको वीकली चार्ट पर भी देखते हैं ये, तो ये मैंने बहुत क्लियर आपको कहा था। यहाँ पर आप देखो ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट का इमीडिएटली फेलियर देखने के लिए मिला, फिर सेकंड टाइम ब्रेकआउट आया, फिर फेलियर देखने के लिए मिला। तो बेसिकली इतने बड़े मोमेंटम के बाद स्टॉक अब कोई फ्रेश मोमेंटम नहीं दे पा रहा है बाइंग साइड के लिए। जब भी ब्रेकआउट करता है साइडवेज हो जाता है और तीन बार ऑलरेडी हो चुका है। सेम टाइम में अभी तक अगर स्टॉक को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको हायर हाई का फॉर्मेशन देखने के लिए मिल रहा था। ये फर्स्ट टाइम है जब स्टॉक अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करने के आसपास है और अगर ब्रेकडाउन करके निकलता है तो सेलिंग शार्प होने वाला है और मिनिमम आपको सात सौ रुपये तक के लेवल बहुत आसानी से देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएंगे। तो अगर आप शॉर्ट टर्म में इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली स्टॉक को आप अभी के लिए वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। यहाँ पर अभी बाइंग आपको नहीं मिलने वाला है। बाइंग आपको मिलेगा या तो सेवन ट्वेंटी के लेवल से, और अगर यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सर्किट वाला मोमेंटम बहुत ज़्यादा है, तो सेम चीज़ है कि अगर ये सर्किट में आना स्टार्ट हुआ डाउन साइड पर तो फोर एटी का लेवल भी बहुत दूर नहीं रहेगा स्टॉक से। तो इस बात को बहुत अच्छे से याद रखिएगा। फंडामेंटल स्टॉक के अभी क्या है और अभी और न्यूज़ क्या आ रही है वो अलग चीज़ है। चार्ट पर अभी क्या दिख रहा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चार्ट पर अगर आप अभी देखोगे तो वो कंप्लीटली नेगेटिव बना हुआ है। तो इस बात को बहुत अच्छे से याद रखिएगा। अगर आप बाइंग साइड के लिए एंट्री कर रहे हैं या आपने कहीं पर एंट्री लिया हुआ है कि स्टॉक अभी के टाइम में नेगेटिव टाइम फ्रेम में चल रहा है, नेगेटिव चार्ट है, तो अगर आप गलती से भी पॉजिटिव साइड का ट्रेड बना रहे हैं तो आपको कंटिन्यूस वहां पर लॉस देखने के लिए मिलने वाला है। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.